आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊं कि इंडियन गैस का सबसीडी कैसे चेक करते हैं कि कितना पैसा एकाउंट में गया है तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम दिलिप कुमार और हमारे यूटूब चैनल दिलिप ग्यान में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तो सबसीडी चेक करने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है माई लपीजी माई लपीजी टाइप करने के बाद आपको सर्च कर देना है सर्च करने के बाद दोस्तों आपको सबसे उपर वाले वेबसाइट mylpg.in पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक नया पेज दिखाई देगा उसके बाद आपको यहाँ पर तेन सेलेंडर दिखाई देगा आपको एंडियन वाले सेलेंडर पर क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद आपको एक नया पेज दिखाई देगा उसके बाद आपको नीचे के तरफ आना है और यहां Give Your Feedback आंलाइन पर क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक छोटा सा सिलेंडर दिखाए दे रहा होगा इस पर आपको किलिक कर लेना है किलिक करने के बाद दोस्तों आपको सामने एक नया पेज डिस्पले होगा उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है गैस सबसीडी गैस सब्सीडी टाइप करने के बाद दोस्तों आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है प्रोसीड पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको सब्सीडी रिलेटेड पाहल पर क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों आपको निचे की तरफ आना है और यहाँ subsidy not received पर क्लिक करना है subsidy not received पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने एक नया page display होगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना register mobile number डालना है और यहाँ capture पर tick कर देना उसके बाद आपको submit पर click कर देना है submit पर click करते ही दोस्तों आपका फूरा detail यहाँ पर आ जाएगा तो दोस्तों अगर आपका mobile number register नहीं है तो आपको यहाँ पर LPG ID भरना है तो दोस्तों मुझे पता है कि आपके पास LPG ID भी नहीं होगा तो दोस्तों सबसे पहले आपको LPG ID पता करना होगा तो दोस्तों LPG ID पता करने के लिए आपको know your LPG ID पर click करना है इस पर click करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से अपना state select कर लेना है state को select करने के बाद दोस्तों आपको district select करना है डिस्ट्रिक को सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्ट्रिब्यूटर का नाम सेलेक्ट करना है तो दोस्तों डिस्ट्रिब्यूटर का नाम आपको गैस पास्बुक पर मिल जाएगा वहाँ से आप देखकर यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं distributor का नाम select करने के बाद दोस्तो आपको consumer number यहाँ पर भरना है तो दोस्तो consumer number भी आपको guest passbook पर मिल जाएगा वहाँ से आप देखकर यहाँ पर आप भर देजिए consumer number भरने के बाद दोस्तो आपको find पर click कर देना है find पर click करते हैं दोस्तो यहाँ पर आपका LPG ID number आ जाएगा और दोस्तो यहाँ पर आपका LPG ID automatic यहाँ पर fill हो जाएगा उसके बाद आपको capture पर click करना है उसके बाद आपको submit पर click करना है submit पर click करते ही दोस्तो यहाँ पर आपका पूरा detail आ जाएगा तो दोस्तो यहाँ detail यह भी पूरा नहीं दिखाए दे रहा है इसे पूरा देखने के लिए आपको three dots पर click करना होगा उसके बाद आपको desktop side पर click करना है desktop side पर click करते हैं दोस्तो यहाँ पर मेरा पूरा detail आ जाएगा और दोस्तो यहाँ से आप देख सकते हैं order number, order date, cylinder quantity और दोस्तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा subsidy amount की कितना पैसा account में गया है तो दोस्तो इस तरह से आप भी subsidy चेक कर सकते हैं तो दोस्तो उमीद है कि यहाँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए